बंबे की प्रातर सेवा है, चार फर्दरे कुम्म सुच्छांचट, रिकार्ड चला है, रात के राही ठक मत जाना है, ओम शांकित। इनका आर्था तो बच्यों को अच्छी रीती सम्झाया गया है। ऐसे नहीं कि ओम भगवान है, नहीं, एक तो बापने सम्झाया है, कि मनिष्णी को भगवान नहीं कहा जाता है, ब्रह्मा विष्णु संकर को भगवान नहीं कहा जाता है। चेते उंचा है इश्यो बाबा। शिवाय नमुक। सब की बुद्धी में आता भी है कि श्यो बाबा है। बलस्यव के मंदिर अनेक हैं, नाम भी अनेक रखे हैं। परंतु है एक ही श्यो बाब। सबी आतमाओं का बाब एक है। जी बात अच्छी दीती समझे लो। जहां जब बैठते हो तु तु तुम सब ब्रह्मन भी के ब्रह्मा कुमारियां एक मत हो। और कोई भी सक्संद में जावेंगे तो वहां नेक मत होंगी। कोई किसका पुजारी होगा, कोई किसका पुजारी। बाप समझाते हैं मनशी को कदाप परमात्मा नहीं कहा जाता है। इस मनशी सेष्टी में मनशी को देवता भी नहीं कहा जाता है। बैविगुण वाले देवता ये लक्ष मिनारन है। बच्चे जानते हैं। बारत में पांच यार बर से पहले इनों का राजी था। ये तो सब जानते ही हैं। दुनिया में कोई भी नहीं जानते। तो कह देते हैं सत्यूक को लाखों बर सो गए। करियोक तो आजनों बच्चा हैं। ये हैं भी मनुश्य सभी। कोई को भगवान नहीं गहेंगे। बच्चों कुशियो बाबा कहते हैं। हे मेरी लाड़ी आत्म हैं। तुम मेरे बच्चे हो ना। कहते हैं। हम सभी बर्दस हैं। सारी दुनिया की जो भी आत्म हैं। ये बर्दस का बाप एक है। बर्दस क्यों कहा जाता है। क्योंकि आत्में साभ एकी किसम की होती है। बाप भी एक है। इस समें साभ आत्में दुखी पतित ब्रस्टाचारी है। इसलिए कहते हैं। इपतित पावन आओ। स्ष्टाचारी बनाने वाला बाबा आओ। बाप को पुकाते हैं। तो उंच ते उंच ठहरा। तुमारी बुद्धी में ये सब बाते हैं। नया तो बिलकुल समझ न सकी। क्योंकि ये है नई नालिजे। पतित से पावन बनने की नालिजे। पावन बनने वाला, सर्वकी सद्गती देने वाला एक है। बाब की तो साहब एक दो को दुरुगती में ही ले जाने वाले हैं। लोग की कबाप भी दुरुगती में ले जाते हैं। टीचर भी अलपकान के लिए पढ़ाते हैं। जिसे पड़ाई से कमाई लाइक बन पड़ते हैं, इस एक जनम के लिए, अच्छा, गुरु के पास तो कोई भी एम अप्जेप्ट ने जिए, बो क्या कैमाई कर आते हैं? सद्गती दाता, पतित पावन तो एक ही है, फिर और कोई गुरु तो हो ही नहीं सकता, यह ही पतित दुनिया, यता राजा रामी तथा प्रजाद, कोई भी प्राइम मिनिस्टर, अथवाश्री स्री या एक सो आतरे लाने वाले सभी पतित हैं, कल युक को पतित, सत्युक को पावन कहा जाता है, सत्युक में थी दैवी संप्रदा है, यहां है रावन आशुरी संप्रदा है, पावन दुनिया में पतित एक भी नहीं होता, पतित दुनिया में फिर एक भी पावन नहीं, यह बात तुम बच्चे ही जानते हो, दुनिया में इश्वर बाप को कोई एक भी नहीं जानते, साब निर्धन के हो गए, निर्धन के एर्थात ना धनिंके, आपसमे लड़ते जगरते रहते हैं, सत्यगी में जब लक्षि मिन्यान का राजी था, तो कुछ भी ऐसा नहीं था, रादे कृष्ण का राजी नहीं कहेंगे, क्योंकि कृष्ण एक राजी का प्रिंस था, रादे दूसरी राजाई की प्रिंस थी, जैसे कोई मित्र पढ़ते हैं, दोनों एक दूसरे के घर के थे, दूसरे दूसरा घर था, आपस में भाई बेर भी नहीं थे, ये बात बाप बेट संधाते हैं, बाप को एक भी मनुष्य नहीं जानते हैं, कहते भी हैं, हेशिव बाबा, बाबा तो सबका हुआ न, उन्हें की ये है रचना, रचना से रचना को कोई वर्षा नहीं मिलता है, ये काइदा नहीं है, भाई भाई को वर्षा नहीं दे सकता, सभी को वर्षा देने वाला एक भाप है, बरोबर भारत में लक्षिना का राजि था, अभी तो और और धर्मों की ब्रद्दी हो गई है, सब जानते हैं, गति, सदगति, मुक्ति, जीवर मुक्ति वदेने वाला एक ही बाप है, जो आपनों को गुरु वस्री स्री एक सो आठ यगत गुरु आदी कहलाते हैं, यह सब है उनका पाखंड, बाप कहते हैं कल पहली भी समझाया था, यह सब साधना करते हैं, इन साधना करने वाले साधुओं का भी उद्धार मैं करता हूं, गति यह सदगति में पहुंचाता हूं, गति सदगति तो सारी दुनिया को मिलती है, जब मनुष्य सतो प्रदान है तो पवित्र है, सत्युग में संपून निर्विकारी, सूला कला संपन्थ, त्रेता में दो कला कम हो जाती है, थोड़ा नीचे उतरते हैं, सत्तो प्रदान से सतो में आ जाते हैं, अब यह बात कौन बेट करके समझाते हैं, बात, प्रदु वो है निराकार, वो निराकार किसे में आए, तो प्रजा पिता ब्रह्मा के तरह में आए, बच्चों को एडाप्ट करते हैं, यह है बच्चों की मुखवणशावली, कुखवणशावली नहीं है, कुखवणशावली उनको का जाता है जो विकार से जन्म लेते, मुखवणशावली को का जाता है, तुम हमारे बच्चे हो, सन्यासी तो कहेंगे हमारे फालोवर्स हैं, बाप समझाते हैं, गीत आते वो जो कुछ सुनाते हैं साब जूट सुनाते हैं, भगवान तो एक है और वो निराकार है, ब्रह्मा विष्णु संकर को भी देवता कहा जाता है, मनुसे नहीं कहेंगे, मनुसे को तो मनुसी कहेंगे, उंचे ते उंचा एक ही निराकार भगवान है, निराकार दुनिया में रहने वाला है, तो मा आत्मा इभी बहां के रहने वाली हो ना, वो निराकार दुनिया है इनकार पूरियन वर्ड, यह है साकार ओर्ड, तो जानते हो हम आत्मा निराकार हैं, यह हमारे आरगन सा साकार हैं, आत्मा अपिनाषी, ओूम्यद्ध ambitions आत्मा यत्मा इभी 3 ओूम्यद्धिव यह हम आत्मा इभी बहां के थैंर दुनिया हो हम आत्माई फूरिए